Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 23 July 2021 के The Indian Express के EditorialPage को हम डिस्कस करेंगे। जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे उन्हें हम विस्तार से जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो आर्टिकल हम ले रहे हैं वो है द रिकवरी गेम्स, यानी ये आर्टिकल बेसिकली ओलंपिक के ऊपर लिखा गया है कि ओलंपिक में किस तरीके से जो प्रतिभागी पहुँचे हैं वो जापान के लिए एक रिकवरी गेम बन गया है। जैसा कि इनके जो पूर्व प्रधानमंत्री थे शिंजो एबे, जब उन्होंने यानी कि जब जापान को इसकी आप कह सकते हैं कि मेज़बानी मिली थी तब भी उन्होंने इसे रिकवरी गेम्स बोला था। और इससे पहले जापान में एक बार और ओलंपिक का आयोजन कर चुका है। इन सब बातों को आज के इस आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं आर्टिकल को। तो आर्टिकल में बताया गया है कि टोक्यो ने 2013 में 2020 ओलंपिक की मेजबानी का अधिकार प्राप्त किया था। तत्कालीन जापानी प्रधानमंत्री शिंजो एबे ने इसे रिकवरी गेम्स का नाम दिया था। यह जापान के सक्षम एक रूप को दर्शाता है कि किस तरीके से आप कह सकते हैं फुकुशिमा, यहाँ पर देखिए लिखा गया है, फुकुशिमा के में जो भूकंप आया था, सुनामी आई थी और 2011 में परमाणु ऊर्जा संयंत्र आपदा का सामना करने के बाद जापान ने अपने आप को संभाला और ओलंपिक के लिए फिर से उसने तैयारियाँ की और आवेदन किया। 10 साल के बाद भले ही फुकुशिमा जो कि नो, नो ओलंपिक की जो इसमें अब 10 साल बाद जबकि फुकुशिमा में नो ओलंपिक का प्रोटेस्ट चल रहा था, तब भी रिकवरी शब्द ने इसे पूरी तरह से, जो यहाँ पर देखिए रिकवरी शब्द है, इसने पूरी तरीके से इसे नया रंग दे दिया, जिसमें कोविड नाइन्टीन महामारी की कई लहरें और वैश्विक स्तर पर 40 लाख लोगों से ज़्यादा की मौत होने के बावजूद भी इसमें अब एक कह सकते हैं कि एक नया एक आयोजन देखने को मिल सकता है, उत्साह देखने को मिल सकता है। हालाँकि आयोजकों ने खेल रद्द करने से इनकार भी नहीं किया था और इसमें मांग की जा रही थी कि जिस तरीके से कोविड फैल रहा है और जिस तरीके की स्थिति है उस हिसाब से टोक्यो ओलंपिक 2020 को रद्द किया जाए। आईओसी को अरबों के जो उनका पैसा लगा था उसका भी डूबने का डर था। इस संस्करण को खत्म करने से ओलंपिक आंदोलन का मौजूदा डर और बढ़ता गया था, लेकिन अगर टोक्यो 2020 बायो बबल के अंदर सुरक्षित रहता है तो भी वायरस इस समर गेम्स को आप कह सकते हैं कि सर्वव्यापी नायक के तौर पर उभर कर आया है ये गेम। यानी कि यहाँ पर ये बताया गया है कि बायो बबल में भी ये गेम खेला जाएगा जिसमें वायरस से सुरक्षा की इसमें बात कही जा रही है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत तो डर इसमें है ही।
आगे आर्टिकल में बताया गया है कि अगर यह महामारी के लिए नहीं होता तो जापान के दूसरे ओलंपिकों को कई खेलों के साथ नए प्रारूप में प्रचारित किया जाता, जबकि अतीत में एथलीटों को अपनी सक्रियता दिखाने की अनुमति नहीं थी। आईओसी इस बार अधिक मिलनसार रहा है, यानी कि इस बार खिलाड़ियों के साथ भी जो कोविड नाइन्टीन है उसे लेकर ज़्यादा आप कह सकते हैं कि मिलनसार दिख रहा है। ओलंपिक आप जो ओलंपिक है वो राजनीतिक अराजनीतिक नहीं है। एथलीट घुटने टेक सकते हैं अपने बायोप्सी और जो मतलब उनका जो कराने के लिए आयोजन है उसके लिए कई तरीके के सुरक्षा मानकों से गुजरते हुए भी जो एथलीट आगे बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए ये सब अब जापान की जिम्मेदारी है कि वो खेलों को सुचारू ढंग से इसमें चलाए। इन द टाइम महामारी के समय में उत्साह भय से लड़ता है। मीडिया हाउस और जो भी एक सर्वेक्षण के अनुसार इसमें बताया गया है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल और आर्थिक मंदी के कारण सिक्सटी एट परसेंट, अड़सठ परसेंट प्रतिशत आबादी ने इन गेमों का विरोध किया था। हालाँकि आशावादी कहते हैं कि एक बार ओलंपिक मशाल जलने के बाद देश और दुनिया के लिए सर्वश्रेष्ठ एथलीटों के लिए ये मंच तैयार हो जाता है और वे इसका आनंद भी लेते हैं। चाहे वो तैराक हों, धावक के नाम दिए गए हैं, जिम्नास्टिक के नाम दिए गए हैं, कराटे खिलाड़ियों के नाम दिए गए हैं, ये एक तरीके से खूब आप कह सकते हैं बढ़ चढ़ कर सामने आए हैं, एक शेर के तरीके सामने आए हैं। जो लोग खेल के प्रति ज़्यादा उत्साहित नहीं हैं उनकी नज़र में जापान पर महामारी का खतरा बेशक दिखाई दे रहा है और वैश्विक तौर पर दिखाई दे रहा है। आगे बताया गया है कि इसमें 200 देशों के 15,000 से ज़्यादा एथलीट और 5,000 से ज़्यादा सहायक कर्मचारी और अधिकारी टोक्यो में आ चुके हैं। और ये एक मजबूत और सफल आप कह सकते हैं कि एक निर्देश देने की, दुनिया को दिखाने की कोशिश है जापान की। नेक्स्ट आर्टिकल है द अस इन पेगासस। देखिए पेगासस की जो यहाँ पर डील सामने आ रही है, या कह सकते हैं कि डील नहीं भी थी, तो इस कम N O N S O जो कंपनी है उसकी जो पेगासस है उससे जो डाटा लीक हुआ है, जो शक के घेरे में है, उन सब बातों को इसमें कवर किया गया है। यह काफ़ी है कि जेम्स बॉन्ड जो एक सरकारों के लिए खुफिया जासूसी का काम करते थे, उन्हीं के आरोपों के तहत पूर्वाग्रहों के कारण, यानी कि एक एग्जाम्पल दिया गया है कि कारण इन सवालों को टाला नहीं जा सकता है कि एक निजी कंपनी द्वारा अतिशयोक्ति बनी हुई है। एनएसओ पेगासस एक्सपोज ने जो स्पष्ट रूप से स्पष्ट किया है कि अगर कोई भी संदेह है तो उसे 21वीं सदी में केवल धन या फिर गोले बारूद के रूप में नहीं देखा जा सकता है, लड़ा नहीं जा सकता है। वास्तविक हथियार जिस तरीके से आप किसी की निगरानी करते हैं, जासूसी करते हैं, ये सबसे अच्छा हथियार माना गया है और इससे काफ़ी ज़्यादा सूचनाएँ भी इकट्ठा की जा सकती हैं और लोगों को नुकसान भी पहुंचाया जा सकता है। इंफॉर्मेशन इज पावर, सूचना शक्ति है। आगे बताया गया है, भारत सरकार या एनएसओ की ओर से इस बात से पूरी तरह से इनकार नहीं किया गया है कि भारत सरकार एक ग्राहक है या पेगासस सॉफ्टवेयर का उपयोग करती है। एनएसओ ने कहा है कि केवल सरकारें, विशेष रूप से कानून प्रवर्तन और खुफिया संगठन ही इसके ग्राहक हैं, न कि निजी संस्थाएं। लेकिन सॉफ्टवेयर की कमी को इसमें आंकना, यानी कि कमी को ही उजागर करना, ये बिल्कुल पूरी तरीके से गलत है। दोज हु, जिन लोगों को कथित तौर पर निशाना बनाया गया था उनमें न्यायपालिका, विपक्षी दल के नेता, कार्यकर्ता और पत्रकार शामिल हैं। असंतोष की संभावित आवाजें भी अब इसमें उठ रही हैं। एक साल के बेहतर हिस्से के लिए हमारे घरों तक ही सीमित रहे हैं हम। ऐसा लगता है कि अब हम व्यक्तिगत स्वतंत्रता के नुकसान की उच्च संभावना का सामना कर रहे हैं। संविधान सभा के नागरिकों को विचार, भाषण, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है और हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार की घोषणा की के बारे में भी बताया है। ये एक राष्ट्र के लिए एक लोकतंत्र के रूप में अपनी पहचान बनाने में सक्षम होने के लिए महत्वपूर्ण है। हालांकि सूचना, असहमति और राय के वाहकों की आवाज़ों को दबाने में अब ये गूंजने वाली नहीं है और ना ही आप ठहरने वाली है। ISRAEL के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, रक्षा मंत्री हैं, उनका बयान आया है कि पेगासस और अन्य साइबर उत्पादों को विशेष रूप से सरकारी संस्थानों के लिए निर्यात किया जाता है और केवल अपराध को रोकने और जांच करने और आतंकवाद का मुकाबला करने के उद्देश्य से इसका इस्तेमाल और इसे प्रेरित किया जाता है। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि दिसंबर 2018 दिसंबर 2018 में सरकारी प्राधिकरण ने किसी भी कंप्यूटर संस्थान में उत्पन्न, प्रेषित या प्राप्त या संग्रहित किसी भी जानकारी को इंटरसेप्ट, मॉनिटर और डिक्रिप्ट करने के लिए 10 सुरक्षा और खुफिया एजेंसियों को खड़ा किया है। इस फरवरी में इंटरमीडिएटरी गाइडलाइंस और डिजिटल मीडिया एथिक्स रूल की अधिसूचना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के संचालन पर रोक लगाने के लिए प्रतीत होती है, जिसके कारण अब प्रसिद्ध ट्विटर की भी पराजय हुई है। जो नया आईटी कानून आया है उसकी वजह से भी अब ट्विटर की पराजय हुई है। हालांकि इन सूचनाओं के लिहाज से अभी मामला कोर्ट में कहीं ना कहीं चल रहा है।
आगे आर्टिकल में बताया गया है कि एज ए एक नागरिक के रूप में हम लोकतंत्र के धीमे क्षरण को देखते हैं। एक महत्वपूर्ण बिंदु पर यदि वे सत्ता वाले लोगों को निशाना बना रहे हैं तो शांत आवाज वाले हम क्या कर सकते हैं। सरकार द्वारा जारी पहले की अधिसूचनाओं में कुछ बोधगम्य जांच और शेष राशि थी। उदाहरण के लिए 10 अधिसूचित एजेंसियों में से कोई भी किसी भी जानकारी को इंटरसेप्ट, मॉनिटर या डिक्रिप्ट करने से पहले प्राधिकरण की आवश्यकता होती है। यह और अन्य आधार सरकार द्वारा अपने रुख का बचाव करने के लिए सर्वोच्च न्यायालय के सक्षम उठाए जा रहे आप कह सकते हैं कदमों को भी दर्शाता है। इतिहास से पता चलता है कि हम हमेशा, यह हमेशा सूक्ष्म और आप कह सकते हैं अतिक्रमणपूर्ण ही रहा है। नेक्स्ट है, मतलब नेक्स्ट पैराग्राफ है कि इसके बारे में कोई विशेष जानकारी नहीं है कि पेगासस का इस्तेमाल अवैध रूप से लोगों के जीवन में हैक करने और कानून की सीमाओं के बाहर निजी जानकारी प्राप्त करने के लिए किया गया है। पिछले साल राज्य के चुनावों के निर्माण में झूठा प्रचार, नागरिकता कानून का विरोध करने वाले किसानों और छात्रों के व्यवहार, सार्वजनिक आक्रोश की कमी केवल ये संकेत देती है कि काम किस तरीके से आप कह सकते हैं कि जासूसी रखी जाती थी। आगे आर्टिकल में बताया गया है कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 में धारा तिरालीस और एक्ट यानी कि अनुच्छेद तिरालीस और छाछठ हैकिंग को अपराध घोषित करती है। क्या यह साबित हो जाना चाहिए कि भारत सरकार ने बिना किसी उचित कारण के अपने नागरिकों के फोन हैक करने के लिए पेगासस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया? एक व्यक्ति के पास दूसरों के बीच एक व्यक्ति के पास दूसरों के बीच स्वतंत्रता, गोपनीयता, भाषण और अभिव्यक्ति के बुनियादी मौलिक अधिकार हैं। सरकार का बंद दरवाजों और निजी बातचीत में दखल देना निंदनीय है। इसका असर यह होता है कि किसी व्यक्ति को सोचने, बोलने या यहाँ तक कि अपने घरों में एकांत रहने की भी आज़ादी नहीं है। रचनात्मक आलोचना लेने में सक्षम होने के बजाय लोगों की समस्याओं पर उनकी आवाज़ सुनने और उसे सही करने के लिए उपयोग करने के बजाय सरकार केवल इस पर जासूसी करती है। डेटा संरक्षण विधेयक निगरानी के संबंध में कोई सुरक्षा प्रदान नहीं करता है। एक सरकार जिसकी निगरानी नीति अपारदर्शी और गुप्त है, कोई उपाय और वास्तविक सहारा नहीं देती है। इन नीतियों का आप तुरंत प्रभाव भी देखा जा सकता है। The majority is not always right. बहुमत हमेशा सही नहीं होता है। एक लोकतंत्र के पास सवाल पूछे, पूछने, जवाब मांगने और स्पष्टीकरण मांगने का अमिट अधिकार है। राज्य की निगरानी, राज्य की निगरानी जो है वो कई स्तर पर होती है और इसमें लोगों को भी उस पर बढ़ चढ़ कर ध्यान देना चाहिए। व्यक्ति की स्वतंत्रता के रूप में अपने निर्णय निर्णय लेने की क्षमता को सीधे तौर पर बाधित करने और बहुसंख्य लोगों को भटकाने का प्रभाव होगा। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है ई कॉमर्स नेक्स्ट स्टेप्स। देखिए, इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय ने ई कॉमर्स नियमों में एक बड़ा बदलाव किया है। इसके अनुसार ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को संचालित करने वाली कंपनियाँ उस प्लेटफॉर्म पर अपना कोई सामान नहीं बेच सकेंगी। साथ ही ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर शुरुआती कीमत कम दिखाने और भुगतान के वक्त अन्य शुल्क जोड़कर ज़्यादा दाम दिखाने का अब इसमें कोई चलन नहीं चलेगा। ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का मतलब ऐसी इकाई से है जो खरीदार और विक्रेता के बीच लेन देन पूरा करने के लिए डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क पर सूचना प्रौद्योगिकी प्लेटफॉर्म मुहैया कराती है। इन नियमों में यह भी कहा गया है कि कोई भी ई कॉमर्स इकाई एक ही वर्ग के ग्राहकों में ऐसा भेदभाव नहीं करेगी जिससे उनके अधिकारों का हनन होता है। प्लेटफॉर्म पर ग्राहक विशेष के लिए कोई ऑफर नहीं दिया जाएगा और ऐसा कोई भी ऑफर सभी ग्राहकों के लिए समान होगा। उन्हें यह भी बताना होगा कि प्लेटफॉर्म पर सामान बेचने के लिए विक्रेता को कितना भुगतान करना पड़ रहा है और उसे किस तरह से, किस तरीके के अन्य शुल्क देने पड़ रहे हैं। प्लेटफॉर्म को विक्रेता और उनके बीच की सभी शर्तों के बीच बाध्यताओं की भी जानकारी इसमें देनी होगी। इन सभी कवायदों का मकसद ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म को ग्राहकों और विक्रेताओं के प्रति अधिक पारदर्शी और जवाबदेही बनाना है। पिछले कुछ समय के दौरान ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म के खिलाफ ग्राहकों और उनके विक्रेताओं की तरफ से ऐसी कई शिकायतें सरकार को मिल रही हैं कि प्लेटफॉर्म पर उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। नेक्स्ट आर्टिकल है कि ए समरी रिस्पॉन्स। इसमें जो इस समय संसद सत्र चल रहा है, सॉरी मानसून सत्र चल रहा है, उसमें ये बताया गया है कि सरकार के पास कई ऐसे सवालों का जवाब देने का समय है या था, जैसे कि ऑक्सीजन की कमी, उन्होंने क्या-क्या इसमें चीज़ें ऐड की हैं, किस तरीके से व्यवस्था को सुचारू किया है, आगे क्या उनके पास रोड मैप क्या है। लेकिन जो विपक्ष है वो किसी तरीके से भी संसद को चलने नहीं दे रहा है और हंगामा कर रहा है, जिससे सरकार अपनी बातों को नहीं रख पा रही है। हालांकि इस आर्टिकल में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे और हम जानें। तो ये आज का यानी 23 जुलाई 2021 का The Indian Express का EditorialPage था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा।